Hello everyone, मैं हूं आस्था, welcome करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. So आज के इस video में हम जानेंगे nss के बारे में। आप सभी ने nss का नाम तो सुना होगा, nss करते क्या है ये भी आपने देखा होगा, लेकिन प्रॉपरली आपको ये नहीं पता होगा बहुत से स्टूडेंट्स को, कैंडिडेट को, कि nss क्या होता है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, इसका work क्या होता है, क्या उद्देश्य क्या है इनका। साथ में अगर आप nss ज्वाइन करना चाहते हैं तो कैसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, एंड अगर आप nss ज्वाइन करते हैं तो इसके बेनिफिट्स क्या रहते हैं आपके लिए। ये सारे पॉइंट्स आपको आज के इस video में मैं क्लियर करने वाली हूँ nss को लेकर के। अगर आप भी nss के बारे में जानकारी चाहते हैं या आप nss ज्वाइन करने का सोच रहे हैं तो आप ज्वाइन करें या ना करें, या करते हैं तो इसके बेनिफिट क्या है। ना करने का तो सवाल ही नहीं है। अगर आपके मन में है nss आपको ज्वाइन करना है तो आप बिल्कुल कीजिए। इसके बेनिफिट्स वगैरह मैं आपको आगे video में बताऊंगी। एनसीसी का नाम आपने सुना होगा, उसी तरह से nss होता है। तो nss के क्या है, एनसीसी अलग है, nss अलग है, उसी तरह से है, लेकिन फिर भी दोनों में डिफरेंस है। तो क्या है nss, इसको हम क्लियर करेंगे आज के इस video में। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं, वीडियो कंटिन्यू रखें, लास्ट तक देखिएगा। nss से जुड़ी हुई आपकी सारी इंफॉर्मेशन इस video में मिल जाएगी। फिर भी अगर आपके मन में कोई डाउट रहता है, कोई क्वेश्चन है, क्वेरी है, आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम nss का फुल फॉर्म देखेंगे। nss का फुल फॉर्म होता है national service scheme, and Hindi में अगर आप कहें तो राष्ट्रीय सेवा योजना के नाम से जाना जाता है। सो national service scheme कहें या राष्ट्रीय सेवा योजना कहें, ये nss ही है। nss खेल मंत्रालय भारत सरकार द्वारा चलाए जाने वाला एक एक्टिव प्रोग्राम है, एक सक्रिय कार्यक्रम है। ये गवर्नमेंट के द्वारा रन किया जाता है, जिसमें हमारे देश के युवाओं को समाज के लोगों के साथ मिलकर समाज के लिए करने के लिए प्रेरित किया जाता है। जैसे अगर आपके मन में कोई ऐसा है कि आप अपने देश के लिए कुछ करना चाहते हैं, आप देश के लोगों के लिए कुछ करना चाहते हैं, समाज के लिए कुछ करना चाहते हैं, तो आप nss के साथ जुड़ सकते हैं। nss का यही मुख्य उद्देश्य है कि हमारे जो युवा हैं, हमारे देश के जो युवा हैं, उनको देश के लिए, देश की सेवा में, देश के लिए कुछ अच्छा करने के लिए उनको प्रेरित करना, प्रोत्साहित करना। ठीक है, तो आपने देखा भी होगा कि जो nss होते हैं वो हर तरह, जैसे कभी कोई आपदा आती है तो वहाँ पर भी nss के जो होते हैं मेंबर्स होते हैं जो nss ज्वाइन किए हुए हैं, वो पहुँचते हैं, हेल्प करते हैं। तो ये इस तरह से अगर आपके मन में भी कोई भावना है हमारे, और करना भी चाहिए, सभी के मन में ये होना चाहिए। और अगर आप इंटरेस्टेड हैं कि nss हमें ज्वाइन करना चाहिए Then आप कर सकते हैं। और nss जो work करता है ना, तो nss का एक शब्द है, वर्ड है, जो काम करते हैं उनका नियम है not me but you. इसका मतलब है कि मैं नहीं, मेरे से पहले आप, यानी दूसरे पहले हैं, पहले आप उनके लिए कुछ कीजिए। तो ये देश की भावना, देश के लिए जो अच्छे काम है, देश की सहायता या हेल्प करना, देश के लोगों की हेल्प करना, समाज के हेल्प करना, अगर आपके मन में भी ये इस तरह से कुछ भाव हैं और आप ये करना चाहते हैं तो आप nss ज्वाइन कीजिए। आपदा से पीड़ित हो या पर्यावरण संरक्षण, साक्षरता संबंधी, स्वास्थ्य, साफ सफाई, आपातकालीन समस्याओं में जो हेल्प करने वाला nss, काफ़ी जगह आपने नोटिस किया होगा, nss की टीम जो रहती है, nss के जो मेंबर रहते हैं वो हेल्प करने पहुंचते हैं। अब अगर आप भी nss ज्वाइन करना चाहते हैं then आप nss ज्वाइन कर सकते हैं। आप स्कूल में हैं तो 11th 12th class से आप nss ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप कॉलेज में हैं तो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको आपके जो प्रिंसिपल हैं, अध्यापक हैं, अध्यापक से आपको इस बारे में बात करनी होती है कि मैं nss ज्वाइन करना चाहता हूँ या चाहती हूँ और मुझे इसमें इंटरेस्ट है, तो वो आपको nss ज्वाइन करने के लिए एक फॉर्म देते हैं, वो फॉर्म आपको सबमिट करना होता है। ठीक है, nss वॉलंटियर बनने के बाद सबसे पहले आप nss वॉलंटियर का जो फॉर्म है वो फिल करते हैं, आप वॉलंटियर बनते हैं। इसके बाद 2 साल के समय में आपको कम से कम 240 घंटे समाज के लिए सेवा करनी होती है। आपको अपने समाज के लिए कुछ work करना होता है, जो कि नॉर्मली जब आप ज्वाइन करते हैं तो ये एक जो टारगेट है ये कंप्लीट हो ही जाता है। इसके बाद आपको एक सर्टिफिकेट भी दिया जाता है जो आप भविष्य में, आपके फ्यूचर में बहुत जगह आप इसका यूज भी कर सकते हैं। ठीक है, तो nss आप स्कूल में भी ज्वाइन कर सकते हैं 11th 12th में, और अगर आप चाहें तो कॉलेज में भी ज्वाइन कर सकते हैं। अब इसके बेनिफिट्स क्या हैं? तो एक तो सामाजिक उत्थान, जिसमें कि nss के जो छात्र हैं, nss के द्वारा जो स्टूडेंट्स हैं वो समाज सेवा के माध्यम से लोगों की हेल्प करते हैं, समाज का एक तरह से हमारे देश का कल्याण या भलाई होना। ठीक है, इसके अलावा नौकरी के भी अवसर, जैसे कि आपने देखा है एनसीसी के जो सर्टिफिकेट्स होते हैं, अगर आप कहीं जॉब में जाते हैं वहाँ एनसीसी के सर्टिफिकेट्स के लिए एक्स्ट्रा मार्क्स आपको दिया जाता है, वेटेज। ठीक है, तो nss जो स्टूडेंट होते हैं उनको भी नौकरी के अवसर प्रदान करता है। ये जो स्टूडेंट्स हैं उनको सामाजिक क्षेत्र में कुशलता प्राप्त करने का एक अवसर देता है, जो उन्हें नौकरी में भी काफ़ी इनको बेनिफिट मिलता है। ठीक है, एंड स्वयं विकास, तो nss कोर्स छात्रों को स्वयं विकास करने का भी अवसर देता है। ये छात्रों की अपनी कुशलताओं को समझने एंड आपके अधिक विस्तृत रूप से विकसित करने के लिए समर्थ बनाता है। तो आप इस तरह से आप nss ज्वाइन कर सकते हैं।
ठीक है, तो अब ये कितने साल का होता है? तो nss छात्रों के जो सब्जेक्ट्स में से होता है, एक सब्जेक्ट्स पर होता है और इसका जो ड्यूरेशन आमतौर पर देखें तो 2 से 3 साल का ही होता है। इसके लिए आप निःशुल्क समुदाय सेवा कार्यों को पूरा करना होता है, कोई इसमें चार्जेस वगैरह कुछ भी नहीं रहता है। ठीक है, तो nss के बारे में ये इंफॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा और कोई आप किसी टॉपिक पर आप चाहते हैं जानकारी, आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। Thank you.